अस्सलाम वालेकुम, आदाब, कैसे हैं दोस्तों? मैं आपका दोस्त डॉक्टर अली अनवर कुरैशी आज फिर से आपका स्वागत करता हूं अपने इस सेशन में। दोस्तों आज के सेशन में हम बात करने वाले हैं arrhythmias. Arrhythmias मतलब क्या? What is arrhythmia? दोस्तों हमारा जो हार्ट है उसके हार्ट बीट लगभग नॉर्मल हार्ट बीट ये सेवेंटी से हंड्रेड के बीच पे होते हैं, बट जब वो कम होते हैं या ज़्यादा होते हैं तो हम उसको arrhythmias कहते हैं। मतलब जो हार्ट का बीट है वो प्रॉपर तरीके से हो रहा है तो वो ठीक है, बट वो हार्ट का बीट ये जो कम हो रहा है that is bradycardia, और हार्ट का बीट ज़्यादा हो रहा है that is tachycardia. तो ऐसी ऐसी जो बीट्स है दोस्तों इसे हम arrhythmias कहते हैं दोस्तों। तो ये arrhythmias अगर किसी पेशेंट में आ रहे हैं तो वो arrhythmias को कैसे पहचाने? ऑफकोर्स arrhythmias पहचानने के लिए हमें ecg का थोड़ा सा नॉलेज होना चाहिए दोस्तों। तो ecg में जैसे हमें पता है P Q R S T ये वेव होते हैं, तो ये वेव का हमें थोड़ा सा नॉलेज होना पड़ता है दोस्तों। जब ये वेव्स का हमें नॉलेज होता है तो जो है हमें ecg जो है अच्छी तरीके से समझ में आती है। तो arrhythmias अगर किसी पेशेंट में arrhythmias है दोस्तों, it might be bradycardia, it might be tachycardia, पर जो डेंजरस arrhythmias होते हैं वो ऑफकोर्स tachycardia के arrhythmias होते हैं, bradycardia के arrhythmias डेंजर उतने नहीं होते हैं। तो tachycardia जब हार्ट बीट अबोव हंड्रेड होता है, वन ट्वेंटी वन थर्टी, तो उस कंडीशन में हम क्या क्या ड्रग्स वहाँ पे यूज़ कर सकते हैं दोस्तों। आज का वीडियो जो है इन ड्रग्स के ऊपर हम बात करने वाले हैं। तो आपको पता होगा दोस्तों कि जो arrhythmias होते हैं उनके प्रॉब्लम जो है हमें सॉल्व करने होते हैं। कभी कभी वहाँ पे एक्टॉपिक्स बीट होते हैं। तो अगर एक्टॉपिक्स बीट हैं, मतलब एक्टॉपिक्स बीट मतलब एक वेव आ रहा है, बाद में अचानक जो है दूसरा वेव आ रहा है, मतलब P Q R S T, P Q R S T, P wave is not followed by Q R S complex और Q R S complex is not followed by P wave और टी वेव। तो इन that condition जो है हम उसको, और कभी कभी एक नया बीट वहाँ पे आता है, that is called ectopic beat. Ectopic beats आ रहे हैं वहाँ पे, हार्ट का रिदम जो है बिगड़ रहा है, तो उस कंडीशन में हमें जो है दोस्तों वहाँ पे एक सिंपल हम ड्रग ड्रग वापरते हैं, calciumgluconate. तो ये ectopic bits भी हमें जो है पहचानना होता है दोस्तों। Normal B wave with some abnormal beat, that is ectopic beats. अभी ectopic bits के बाद जो है दोस्तों tachycardia, tachycardia में जो है अलग अलग प्रकार के जो है दोस्तों इसमें arrhythmias होते हैं, ventricularfibrillation, ventriculartachycardia, torsaiddepoint, ऐसे जो अलग अलग प्रकार के जो tachycardia में जो arrhythmias होते हैं दोस्तों, तो उनको हम किस तरीके से मैनेज करते हैं दोस्तों। तो क्या ड्रग्स हैं, तो ड्रग्स के बारे में हम आज बात करेंगे दोस्तों।
सब में पहले दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा इंजेक्शन amiodarone. Injection amiodarone के बारे में एक बात बताऊंगा दोस्तों। ये थ्री एम एल का एम्प्यूल होता है और इसका जो डोज होता है दोस्तों वो नियरली जो है वन फिफ्टी एम जी होता है। तो वन फिफ्टी एम जी का एक एम्पुल होता है दोस्तों। अगर दोस्तों किसी पेशेंट को, कॉन्शियस पेशेंट को अगर arrhythmia चालू है तो वैसे पेशेंट्स में हम जो है एक ampoule, one ampoule of amiodarone we can give slowly over ten minute. एक एम्पुल का amiodarone हम जो है टेन सी सी या ट्वेंटी सी सी के निडल में डिसॉल्व करके स्लोली हम पुश कर सकते हैं दोस्तों। या फिर कभी कभी मैंने देखा है दोस्तों amiodarone की ड्रिप भी लगाई जाती है या amiodarone टैबलेट भी दिया जाता है, that is cardarone tablet. तो उस प्रकार से जो है हमें एक arrhythmia में जो है दोस्तों amiodarone injection one fifty M G देना है। यही अगर समझो arrhythmia अगर cardiacarrest के पेशेंट में है तो वहाँ पे जो है starting dose will be three hundred M G followed by a single dose of one fifty M G. दूसरे बार जो है हमें अगर amiodarone देना हो तो वहाँ पे जो है दोस्तों हम फिर वन फिफ्टी एम जी देते हैं, पहली बार जो है three hundred M G. But अगर नॉर्मल कॉन्शियस पेशेंट में arrhythmia है तो मैं जैसे बताया one ampoule is okay, we can repeat it whenever the arrhythmias are arriving. तो हमें जो है cardiac beat, B P monitoring, heart rate monitoring के ऊपर जो है ये amiodarone देना होता है। दूसरा एक ड्रग दोस्तों इसमें है जिसका नाम है adenosine, सिक्स एम जी और ट्वेल्व एम जी इसमें ऐसा इसके डोज है। adenosine भी जो है हम दोस्तों ये क्या बोलते हैं उसको arrhythmias में वहाँ पे प्रेफरेबल है दोस्तों। जब पेशेंट कॉन्शियस है but unstable, conscious patient but unstable patient, patient is conscious but patient is unstable, so at that time we will give injection adenosine. तो adenosine का भी सिक्स एम जी या ट्वेल्व एम जी, उसको तो adenosine को एकदम फास्ट पुश करना होता है दोस्तों। तो ये adenosine और amiodarone और calciumgluconate in simple ectopics और अलग अलग प्रकार के जो टैबलेट है, डिल्टियाज़ेम है, amiodarone है, ऐसे टैबलेट जो है हम ये ectopic bits में वापरते हैं दोस्तों, ये arrhythmia में वापरते हैं। होप आपको आज का ये सिंपल बट इम्पोर्टेंट वीडियो समझ में आया हो दोस्तों। Thank you.